हेलो दोस्तों, आप सभी को उत्कल aseel-hindi की और एक नई video में स्वागत है। दोस्तों आज की इस video में हम बात करने वाले हैं मुर्गियों में होने वाली एक सबसे बड़ा खतरनाक बीमारी के बारे में, जिसका नाम है coccidiosis. तो दोस्तों इस video में हम जानेंगे कि coccidiosis क्या होता है और coccidiosis फार्म में क्यों होता है। Then जानेंगे coccidiosis का सिम्टम क्या होता है और उसके बाद जानेंगे coccidiosis का treatment क्या होता है। इसलिए दोस्तों पूरी जानकारी के लिए video को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखें। और उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो या फिर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं इस छोटी सी इंट्रो के बाद। तो दोस्तों सबसे पहले हम जान लेते हैं कि coccidiosis क्या है। तो दोस्तों coccidiosis एक पैरासाइटिक यानी परजीवी बीमारी है जो कि इमेरिया नामक की एक प्रोटोजोआ पैरासाइट के कारण होता है। और ये जो पैरासाइट है ये मुर्गियों की आंतों की कोशिकाओं पर अटैक कर देता है। इससे आपकी बर्ड जो भी खाते हैं उससे वो न्यूट्रिशन को ऑब्जर्व नहीं कर पाते हैं। Then उसकी बॉडी को न्यूट्रिशन ना मिलने की वजह से उसका बॉडी वेट लॉस हो जाता है और then उसका मोर्टालिटी भी हो जाता है। तो दोस्तों ये जो बीमारी है ये सभी उम्र की बर्ड्स को होता है, लेकिन जो दो महीने के बच्चे होते हैं उनको ज़्यादा ये अफेक्ट करता है। और इस बीमारी का अगर आप टाइम पे इलाज नहीं करेंगे तो आ, आपकी फार्म में सेवेंटी परसेंट से एटी परसेंट तक मोर्टालिटी भी हो सकता है। इसलिए दोस्तों आप ये बीमारी का लक्षण और कारण जान लीजिए, क्योंकि इससे आप अगर आपकी फार्म पे coccidiosis आ जाता है तो आप उसका इलाज कर सकते हैं। तो दोस्तों अब हम जान लेते हैं कि ये coccidiosis होने का कारण क्या है। दोस्तों अगर आपकी फार्म की लीटर गीला रहता है तो आपकी फार्म में coccidiosis आने का चांस बढ़ जाता है। इसलिए ये coccidiosis बारिश के मौसम में ज़्यादा देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों अगर आप अपनी बर्ड को केज में रखते हैं जहां पर आपकी बर्ड उनकी टॉयलेट की कांटेक्ट में नहीं आते हैं तो coccidiosis आपकी फार्म में नहीं आएगा, क्योंकि ये जो coccidiosis होता है ये टॉयलेट की मदद से आपकी फार्म में स्प्रेड हो जाता है और ये गीला लीटर की वजह से आपकी फार्म में आ जाता है। इसलिए दोस्तों अगर आप आपकी बर्ड को डीप लीटर में रखते हैं या फिर फ्लोर में रखते हैं तो लीटर को बीच बीच में डिसइंफेक्ट करें और अगर लीटर गीला हो जाता है तो उसको तुरंत रिप्लेस कर लीजिए। और अगर coccidiosis आपकी फार्म में हो चुका है तो आप लीटर के ऊपर चूना और फिटकरी डाल के उसको मिक्स कर दीजिए, इससे आपकी फार्म में coccidiosis स्प्रेड नहीं हो पाएगा। तो दोस्तों अब हम coccidiosis का सिम्टम जान लेते हैं। तो दोस्तों अगर आपके फार्म में coccidiosis हो जाता है तो आपके मुर्गे फीड कम खाएंगे और तेज़ी से उनका वेट भी लॉस हो जाएगा। Then जितना भी इन्फेक्टेड बर्ड होंगे वो सब एक जगह पर आंखें बंद करके एक कोने में खड़े हो जाएंगे और उनका जो पर होता है वो नीचे की तरफ झुक जाएगा। Then दोस्तों आपको आपकी फार्म में हर जगह पर bloody diarrhea देखने को मिलेगा, यानी जो आपकी जो बर्ड है जो भी टॉयलेट करेंगे उसमें आपको खून नजर आएगा। उसके बाद दोस्तों अगर आप इन्फेक्टेड बर्ड का पोस्टमार्टम करेंगे तो आप देखेंगे कि उसका जो इंटेस्टाइन होता है उसमें आपको ब्लड नज़र आ जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको इस तरह की कोई भी सिम्टम देखने को मिलता है तो आप समझ जाएं कि आपकी फार्म में coccidiosis आ चुका है।
तो दोस्तों अगर आपके फार्म में coccidiosis आ जाता है तो उसका treatment कैसे करेंगे, तो चलिए जान लेते हैं। दोस्तों coccidiosis का treatment के लिए मार्केट में बहुत सारे मेडिसिन मिल जाता है और इनमें से ज़्यादातर amprosol, supercox और amprolium जैसा मेडिसिन को यूज़ किया जाता है। तो दोस्तों अगर आप मार्केट से amprosol को लेते हैं तो आप पच्चीस लीटर पानी में तीस ग्राम amprosol को मिला के आपकी बर्ड को तीन से पाँच दिन तक दे सकते हैं। Then दोस्तों अगर आप supercox लेते हैं तो आप एक लीटर पानी में एक ग्राम ऐड करके आपकी बर्ड को भी वही तीन से पाँच दिन दे सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अगर आप amprolium लेते हैं तो उसको भी आप एक ग्राम पर एक लीटर पानी के हिसाब से मिला के आपकी बर्ड को दे सकते हैं। और अगर आप coccidiosis का treatment के टाइम पे आपकी बर्ड को विटामिन बी कॉम्प्लेक्स दे देते हैं तो आप coccidiosis का treatment नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये जो coccidiosis कराने वाला इमेरिया प्रोटोजोआ होता है ये विटामिन बी के कारण स्मॉल इंटेस्टाइन में बहुत जल्दी स्प्रेड हो जाते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप coccidiosis का treatment के टाइम पे विटामिन ए और के का यूज़ करेंगे तो आपको अच्छा रिजल्ट मिल जाएगा। तो दोस्तों इस तरह आप इनमें से कोई भी मेडिसिन को यूज़ करके coccidiosis का treatment कर सकते हैं और लिटर को बीच बीच में डिसइंफेक्ट करके coccidiosis का प्रिवेंट भी कर सकते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट, लिटर को हमेशा ड्राई रखें, क्योंकि लिटर गीला होने की वजह से आपकी फार्म में बहुत सारे बीमारी आने का चांस भी रहता है। इसलिए दोस्तों आप हमेशा लिटर को ड्राई रखें और ज़्यादातर बीमारियों से दूर रहें। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि ये video आप लोगों को पसंद आया होगा और इससे आपको कुछ ना कुछ सीखने को भी मिला होगा। तो दोस्तों अगर आपको ये video पसंद आया है और इससे आपको कुछ सीखने को मिला है then video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और उसके साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि ऐसे नए नए इंटरेस्टिंग वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। तो दोस्तों फिर मिलेंगे और एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक गुड बाय।